Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ PRIYANKA। सो, दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अंडर 500 रुपीज़ में कैसे अपना skin care product ख़रीद सकते हैं एंड कैसे आप अपना skin care routine को जो है वो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। एंड ये जो आप मेरे चेहरे पे ग्लो देख रहे हो वो मैंने इसी प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके मैंने किया है। एंड आप देख सकते हैं मेरी स्किन जो है वो कितना ज़्यादा फ्रेश लग रहा है एंड मॉइस्चराइजिंग लग रहा है। एंड मैंने आज पूरा ही मार्केट का ही प्रोडक्ट यूज़ किया है ओनली 500 रुपीज़ में। एंड मैंने इन सारे प्रोडक्ट को मैंने परचेस किया है। एंड आप भी परचेस करके इस तरीके का skin care routine आप फॉलो कर सकते हैं। एंड मैं आपको ऑप्शन भी बताऊंगी कौन-कौन सी प्रोडक्ट का, तो आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो डेली बेसिस पे हम लोगों को जो लगता है वो है फेस वॉश। सो मैं यहाँ पे himalaya की फेस वॉश यूज़ कर रही हूँ। ये टर्मरिक एंड नीम से बना हुआ फेस वॉश है जो आपकी स्किन को जेंटली ये क्लींस करता है। एंड ये जो प्रोडक्ट है ये आपको डेली यूज़ करना है। एंड इससे आपका स्किन एकदम ही फ्रेश लगेगा, आपकी स्किन के सारी गंदगी ये हटा देगा। एंड ये सिक्सटी सेवन रुपीज़ में आपको छोटा पाउच मिल जाएगा। इसे आप नायका से भी परचेस कर सकती हैं, himalaya की आउटलेट से भी परचेस कर सकती हैं। एंड अगर आपकी एक्नी प्रोन स्किन है तो ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है आपके लिए। अगर ना भी है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये ऑल स्किन टाइप प्रोडक्ट है। एंड इसे आप अपने हाथों से ही जेंटली मसाज करके अपनी स्किन को आप इससे धुल सकते हैं एंड क्लीन कर सकते हैं। एंड uh, उसके बाद आप इसको अच्छी तरीके से वॉश करने के बाद सो, आपका जो स्किन है वो बिल्कुल ही वॉश हो जाता है एंड फ्रेश हो जाता है। लेकिन उसके बाद जो सेकंड स्टेप है इसे आपको रोज़ाना में अप्लाई नहीं करना है। इसे आपको सिर्फ और सिर्फ हफ्ते में दो बार अप्लाई करना है। एंड वो है एक्सफोलिएट जो कि scrub है। एंड ये जो scrub है ये मैंने यहाँ पे लोटस का अप्लाई किया है जो कि apricot scrub है। एंड ये आपको एट्टी फाइव रुपीज़ में इजीली मिल जाएगा नायका पे, इसका छोटा पाउच। एंड हफ्ते में दो बार ही आपको इसे अप्लाई करना है। ये बहुत ही अच्छा scrub है, ऑल टाइप स्किन का ये प्रोडक्ट है जो आपको ये बिल्कुल आपकी स्किन को ये जेंटली क्लींस कर देता है। एंड आपकी स्किन की सारी डेड सेल को ये रिमूव कर देता है। आपकी ब्लड सर्कुलेशन को ये बहुत हद तक बढ़ाता है। लेकिन हाँ, आपको हल्के हाथों से ही इसे मसाज करना है। फेस वॉश करने के बाद ही आपको करना है, भीगे हुए फेस में ही आपको इसे अप्लाई करना है आपको। उसके बाद इसे आप अच्छी तरीके से जेंटली मसाज करते हुए आप थोड़ा थोड़ा करके पानी ले लीजिए एंड आप जेंटली मसाज कीजिए। एंड दोस्तों, ये जो क्लीनअप है, इसे आप इजीली घर पे कर सकते हैं, आपको कोई पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं है। एंड हफ्ते में दो बार आप ये क्लीन अप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए अपनी स्किन के लिए, तो आपकी स्किन फ्रेश रहेंगे। एंड अगर आप बहुत ज़्यादा मेकअप का इस्तेमाल करते हैं एंड सो आपको scrub करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो scrub है ऐसा चीज़ जो आपकी स्किन की सारी गंदगी को ये हटा देता है। सिर्फ और सिर्फ फेस वॉश से ही नहीं होता, हफ्ते में एक बार दो बार आपको scrub का ज़रूरत पड़ता है, इससे आपका डबल क्लींजिंग हो जाता है दोस्तों। एंड then आपका स्किन एकदम ही फ्रेश हो जाएगा scrub करने के बाद। देन आपको ज़रूरत पड़ेगी एक फेस मास्क की। तो ये जो मास्क है, जो फेस पैक है ये, तो ये मैं यहाँ पे himalaya का यूज़ कर रही हूँ, मड पैक, जो कि मुल्तानी मिट्टी से बना हुआ है। एंड ये आपकी पिगमेंटेशन डार्क स्पॉट को रिमूव करता है एंड आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। लेकिन अगर आपको कोई और फेस पैक पसंद है, अगर आपकी स्किन पे कोई एक्नी है, अगर आपको थोड़ा सा रैशेज़ है आपकी स्किन पे, तो आप नीम का भी फेस फेस पैक यूज़ कर सकते हैं himalaya का। मैं आपको ऑप्शन बता रही हूँ। एंड फेस पैक आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं himalaya का, जो आपको रीज़नेबल प्राइस में अच्छा अच्छा मिल जाएगा। हर एक फ्लेवर पे आपको मिल जाएगा, आपको इसका पील ऑफ मास्क भी मिल जाएगा, वो आपके ऊपर है। एंड आप इस प्राइस में आपको नायका पे मिल जाएगा दोस्तों हर एक, तो आपको जो पसंद है आप वो ख़रीद सकते हैं। एंड ये सारी प्रोडक्ट आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ में ही परचेस करके अपना पूरा महीने का skin care routine जो है वो आप कर सकते हैं। एंड देन मैं इसे पूरे फेस पे अप्लाई करके मैं इसे 20 मिनट तक छोड़ दूँगी अपने स्किन पे। एंड देन मैं इसे थोड़ा सा ड्राई कर चुकी हूँ एंड उसके बाद मैं इसे वॉश करके आ जाऊँगी। एंड देन वॉश करने के बाद आपकी स्किन एकदम healthy and glowing and fresh हो गई है एंड बिल्कुल साफ सुथरा क्लीन हो गया है। एंड इसके ऊपर अब हम करेंगे मॉइस्चराइज़र। तो ये जो मैं यहाँ पे टोनर यूज़ कर रही हूँ, ये डाबर गुलाबड़ी की रोज़ टोनर है, जो ऑल टाइप स्किन के लिए है ये। एंड आपकी स्किन अगर सेंसिटिव है, अगर कोई टोनर आपको सूट भी नहीं होता है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको सूट होगा ही होगा, क्योंकि ये ऑल टाइप स्किन के लिए है। एंड टोनर को आप अच्छी तरीके से अपनी स्किन के ऊपर स्प्रेड कर दीजिए। एंड देन अभी गर्मी के सीज़न है तो आप एक जेल मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं, जो कि पॉन्ड्स का जेल मॉइस्चराइज़र मैंने यहाँ पे ले लिया है। एंड ये आपको फोर्टी सॉरी ये आपको वन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। सो नायका से आप इसे परचेस कर सकती हैं। एंड पॉन्स का ये जेल मॉइस्चराइज़र आई होप कि सबको पसंद आएगा। ये ऑल टाइप स्किन के लिए ही है। एंड अगर आपकी बहुत ज़्यादा oily skin है तो आपके लिए बेस्ट प्रोडक्ट है। एंड आप इसे अप्लाई कर सकती हैं। एंड सो उसके बाद बारी आती है लिप मॉइस्चर मॉइस्चराइज़ करने की। तो मैंने यहाँ पे दस रुपए की ये ब्लू हेवन की लिप बाम ले लिया है। एंड सो यहीं पे मेरा ख़त्म होता है skin care routine जो कि मैं हफ्ते में दो बार ऑब्वियसली मैं करती हूँ। एंड सो ये सारी प्रोडक्ट ही uh, बहुत ही रिजनेबल प्राइस पे आपको मिल जाता है नायका पे। सो आप इसे चेक कर सकते हैं। एंड इससे आप अपना skin care routine जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। एंड इससे आपकी स्किन एकदम ही ग्लो करेगी, हेल्दी रहेगी। एंड अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, धूल पॉल्यूशन हो जाता है, तो scrub पैक वॉश जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है वो आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। एंड एंड ये जो मैंने प्रोडक्ट आपको दिखाया है फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, सो ये एकदम ही आ, आ, बहुत ज़्यादा मतलब स्किन टाइप के लिए है, मतलब हर एक स्किन टाइप के लिए ये प्रोडक्ट मैंने आपको दिखाया है। एंड then आप इसे डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं अपने लिए। एंड वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो फिर लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सो या बाय दोस्तों।